हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 सितंबर 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे agencies flag surge in number of foreign ultras in North Kashmir करके एक टाइटल दिया गया है। बेसिकली यहाँ पर जो सेंट्रल एजेंसीज है उन्होंने वार्न किया है कि नॉर्थ कश्मीर यानी जम्मू एंड कश्मीर का जो नॉर्थर्न पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है जहाँ पर ये पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये वाला, इस वाले पार्ट में यानी श्रीनगर के बिल्कुल नॉर्थ वाले पार्ट में एक तरीके से जो एक्सट्रीमिस्ट है या टेररिस्ट एक्टिविटीज़ या इस तरह की जो रेबल्स हैं उनके इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी जो है उसको कहीं ना कहीं माना गया है और उसको लेकर वार्निंग दी गई है। इसके अलावा फॉरेन अल्ट्राज का मतलब होते हैं कुछ फॉरेन फॉरेनर टेररिस्ट या इस तरह की ग्रुप जो है इस एरिया के अंदर एक तरीके से एक्टिव है और इसी चीज़ को लेकर बोला गया है कि पुलिस ने पॉइंट आउट किया है कि लगभग 40 ऐसे मिलिटेंट है इन तीन डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये एक्टिव है। तो इस चीज़ को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से या जो लोकल अथॉरिटीज़ है उनकी तरफ से एक कहीं ना कहीं वार्निंग दी गई है। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर कवर करी गई है वो है बारामूला, बांदीपोरा और कुपवाड़ा। ये तीन डिस्ट्रिक्ट्स को एनालिसिस किया गया। पहली बार ऐसा, बहुत ही रेयर चीज़ें होती है। जनरली आपने देखा होगा जम्मू एंड कश्मीर में जो टेररिस्ट एक्टिविटीज ज़्यादातर या टेररिस्ट ज़्यादातर इन्वॉल्व होते हैं तो ये वाला रीजन जो यहाँ पर होते हैं साउथ कश्मीर में। लेकिन नॉर्थ जो कश्मीर है, जो क्योंकि अब ये मैप अगर आप देखेंगे तो ये मैप है जम्मू एंड कश्मीर का, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है और ये लद्दाख टेरिटरी के अंदर आएगा, क्योंकि जब डिवीजन किया गया था, बाइफर्केट किया गया था जम्मू एंड कश्मीर को, तो लद्दाख एरिया के अंदर रखा गया है पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर वाले रीजन को, राइट। तो जम्मू एंड कश्मीर के बिल्कुल नॉर्थ में, श्रीनगर के नॉर्थ में ये वाला रीजन एक तरीके से हाई अलर्ट पर रखा गया है। और जनरली आप देखेंगे साउथ कश्मीर में इस तरह की एक्टिविटी ज़्यादा होती है। इसके अंदर कई सारे ऑर्गेनाइजेशन जो है वो न्यूज़ में है और उनकी वजह से हो सकता है कि इंसर्जेंट या एंट्री करने की कोशिश करे, भारत की फोर्सेस पर अटैक करने की कोशिश करे या जो लीडर्स हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के उन पर अटैक करने की कोशिश करे। तो इसमें कई सारे ग्रुप्स हैं, जैसे जैसे Mohammed, Al Badr, Lashkar Taiba, the resistant front, इस तरह के जो ग्रुप्स हैं उनके बारे में मेंशन किया गया। ऑफिशियली डिटेल दी गई है कि आर्मी के द्वारा, पुलिस के द्वारा क्या एक्शन इनके अगेंस्ट लिया गया है, तो वो सारे नंबर्स बताए कि कितने लोगों को उन्होंने काउंटर किया या न्यूट्रलाइज किया गया। इसके अलावा इंटरनेट को जो है वो रोका गया है पाँच बजे तक और ये छः सितंबर तक जो है वो बढ़ाया गया है, क्योंकि अभी जम्मू एंड कश्मीर में एक सेपरेटिस्ट लीडर थे सैयद अली शाह गिलानी, इनकी डेथ हुई थी। उसके बाद एक तरीके से सेंसिटिव सा एरिया है, इसलिए वहाँ पर ये इंटरनेट को बंद किया गया। इसके अलावा यहाँ पर state warn for of infiltration करके जो टाइटल दिया गया, छोटी सी एक न्यूज़ है, ये डिटेल में हम पढ़ेंगे पेज नंबर एट पर, वहाँ पर ये मेंशन की गई है। इसके जस्ट राइट हैंड साइड एक न्यूज़ है और वो है निपा वायरस को लेकर, है ना। तो कोझिकोड केरला के अंदर 12 साल के एक बच्चे की डेथ हो गई है निपा की वायर निपा वायरस की वजह से, और ये रीअपीयर हुआ है, राइट। तो निपा के बारे में थोड़ा सा हम पढ़ते हैं, इसमें किस किस जगह पर हुआ है, कौन है कौन नहीं है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि निपा वायरस बेसिकली है क्या, राइट। तो मैं इसके लिए डब्ल्यू एच ओ की जो ऑफिशियल डिटेल्स है उसका यूज़ कर रहा हूँ। तो निपा वायरस जो है ये इन्फेक्शन होता है ह्यू एक तरीके से वेरियस रेंजेस की वजह से हो सकता है, जिसमें एसिम्टोमेटिक इन्फेक्शन हो सकता है, जैसे सब क्लिनिकल एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकता है, या फेटल एनसेफलाइटिस हो सकता है ना। तो इन तीनों की वजह से ये हो सकता है। अगर आप इसमें फर्टिलिटी रेट की बात करेंगे तो 40 परसेंट से 75 परसेंट तक एस्टिमेट की गई है, राइट। इस तरह के आउटब्रेक आउटब्रेक जो है डिपेंड करते हैं लोकल कैपेबिलिटीज़ के, यानी आप कैसे उसको काउंटर करते हैं, आपके यहाँ पर किस तरह की फैसिलिटीज़ है उसके ऊपर जो है डिपेंड करता है। ये जो है ट्रांसमिट हो सकता है ह्यूमन में एनिमल से, जैसे बैट्स हो सकता है या पिग्स हो सकते हैं, या कंटेमिनेटेड फूड से भी हो सकता है, राइट। इनके अलावा ये ट्रांसमिट हो सकता है ह्यूमन टू ह्यूमन डायरेक्टली भी ट्रांसमिट हो सकता है। फ्रूट बैट्स या चमगादड़ को इसके लिए ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबल माना जाता है, राइट। फिलहाल इसके लिए कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ना तो एनिमल्स के लिए ना ही ह्यूमंस के लिए। और ये कुछ सजेशन दी गई है, और उसी के बारे में यहाँ पर भी जो मेन चीज़ें हमें पढ़नी थी, यहाँ पर भी इसके बारे में ये वाला भी आप इसमें सेम चीज़ें हैं, बट उसमें थोड़ा सा डिटेल में बताया गया। तो ये इसको नोट कर लेना, कुछ चीज़ें जो है वो आपको नोट करनी है जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, राइट। अच्छा, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, क्योंकि हम निपा वायरस पढ़ रहे हैं, आपको कमेंट करना कि पूरी दुनिया के अंदर पहली बार निपा वायरस के केस कहाँ पर दर्ज किए गए थे और कब, मतलब आप अगर आपको याद हो या आप गूगल करिए, कैसे भी करिए, आपको वो कमेंट करना कि निपा वायरस पूरी दुनिया में सबसे पहले कहाँ पर देखने को मिला था। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल पार्ट में तीन एडिटोरियल हम पढ़ेंगे। एक दो एडिटोरियल मैं आपको लाइक एक पर्सनली सजेशन दूंगा कि आप होमवर्क की तरह उसको पढ़िए। लाइफ आफ्टर डेथ करके टाइटल दिया गया लेफ्ट हैंड साइड। ये आर्टिकल जो सैयद अली शाह गिलानी जो कि सेपरेटिस्ट लीडर थे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, उनकी डेथ को लेकर और कश्मीर इशू को लेकर पाकिस्तान से क्या डायलॉग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसको लेकर एक आर्टिकल है। इसके जस्ट नीचे एक आर्टिकल है ट्रू मेटल करके एक आर्टिकल दिया है। ये आर्टिकल बेसिकली डिसेबल्ड पर्सन के लिए जो फैसिलिटीज़ है उसको लेकर, इसमें स्पोर्ट्स को टारगेट किया गया है, राइट। इसके अलावा रिजर्वेशन सिस्टम को री विटलाइजेशन करने की ज़रूरत है या उसको फिर से री एनालिसिस करने की ज़रूरत है, उसको लेकर ये आर्टिकल दिया गया है। और बेसिकली कास्ट सेंसस को लेकर ये मेनली आर्टिकल है। तो सबसे पहले बात की गई है लाइफ आफ्टर डेथ, राइट। तो यहाँ पर ये मेंशन किया गया सब टाइटल के रूप में, India must seize the opportunity to start a political dialogue to resolve the Kashmir issue. यानी कश्मीर इशू को रिजोल्व करने के लिए भारत को चाहिए कि इस अपॉर्चुनिटी को पॉलिटिकल डायलॉग के रूप में यूज़ किया जाए, राइट। तो 92 ईयर के ये कश्मीरी नेशनलिस्ट बोलते हैं अपने आप को, या सेपरेटिस्ट लीडर थे, इनकी डेथ हो गई है।
और जनरली इनकी थ्योरी क्या थी, प्रो पाकिस्तानी स्ट्रीम के लीडर थे। तो इसी चीज़ को लेकर, क्योंकि वहाँ पर इंटरनेट ही बंद किया गया है कि कुछ ग्राउंड पर इनको वहाँ पर सपोर्ट है या इनको जो भी आप इनके फॉलोवर बोल सकते हैं, राइट। तो फरवरी 2019 के बाद जब पुलवामा में सुसाइड अटैक हुआ था, उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे स्ट्रिक्ट एक्शन वहाँ पर लिए। इन लीडर्स को जो है वो एक तरीके से होम अरेस्ट के अंदर रखा गया। और फिर उसके बाद अगस्त 2019 के बाद जब भारत सरकार ने या सेंट्रल गवर्नमेंट ने हटा दिया था यहाँ पर 370 और 35 ए के सेक्शंस को, तो उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर अभी देखेंगे कि बहुत ज़्यादा डिस्कशन, बहुत ज़्यादा बातचीत इन लीडर्स से नहीं हुई है। अभी जून के अंदर कुछ बातचीत हुई थी मेन स्ट्रीम लीडर्स के साथ, लेकिन अभी भी उसका कोई आउट फ्रूटफुल रिजल्ट जो है हमें देखने को नहीं मिलता। जम्मू एंड कश्मीर जो है बहुत ही वोलेटाइल एक सॉरी बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है, और इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि जिस हिसाब से अफ़गानिस्तान में एक वोलेटाइल सिचुएशन हुई है, या एक तरीके से बोलेंगे कि तालिबान का रूल आना या वल्नरेबल सिचुएशन का क्रिएट होना, और उसके बाद पाकिस्तान बहुत ज़्यादा खुश है इस चीज़ से कि तालिबान वहाँ पर पावर में आ गया है और अब उनको बेनिफिट मिलेगा। हालांकि तालिबान की जो स्टेटमेंट होती है वो एक दिन अलग देते, दूसरे दिन अलग देते, तो उनकी स्टेटमेंट जो है वो सॉलिड नहीं है। पहले दिन उन्होंने बोला था कि we will not raise the Jammu and Kashmir issue. Second ये बोल रहे हैं कि हम लोग जम्मू एंड कश्मीर में मुस्लिम्स के इश्यूज़ को रेज करेंगे, राइट। तो पाकिस्तान, तालिबान और तालिबान के, के पावर में आने के बाद कैसी सिचुएशन, क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इंडिया पर, उन सब सिचुएशंस को एनालिसिस करते हुए ज़रूरी क्या है भारत के लिए, क्या भारत को वेरियस फ्रैक्शन से बातचीत करनी चाहिए ताकि सिक्योरिटी को लेकर बिल्कुल भी कंसर्न ना हो या सिक्योरिटी को लेकर जितने भी कंसर्न को रिजॉल्व किया जा सके। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे पाकिस्तान एक एमर्जिंग प्लेयर की तरह नज़र आएगा आपको, क्योंकि अफ़गानिस्तान में सपोर्ट करने को लेकर या तालिबान को सपोर्ट करने को लेकर एक कंट्री जो सबसे ज़्यादा आगे रही है वो है पाकिस्तान। इवन वहाँ के जो मिनिस्टर उन्होंने बोला भी है कि हमने सपोर्ट करी, हमने इनको एक तरीके से यहाँ पर जगह दी, ट्रेनिंग दी और फाइनली हमारे साथ इनका रिलेशन जो है वो अच्छे होंगे। लेकिन अभी अगर आप देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर में जो इस टाइम सिचुएशन है, और जम्मू एंड कश्मीर में क्योंकि आने वाले टाइम में फुल स्टेटहुड और उसके बाद इलेक्शंस करवाने का जो प्रोसीजर होगा, उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर ज़रूरी क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट हो या मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज हो, इवन अगर सेपरेट लीडर है क्या उनके साथ बातचीत कर, करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, इसको लेकर एक डिबेट हो सकता है। लेकिन यहाँ पर जो इनकी डेथ हुई, गिलानी की जो डेथ हुई है, इसने एक तरीके से अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है कि वेरियस कश्मीरी आउटफिट, जो भी कश्मीरी में आउटफिट्स हैं उन सब से बातचीत की जा सकती है और कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग की तरफ हम बढ़ सकते हैं ताकि जम्मू एंड कश्मीर जो कि भारत का इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया है, इसमें किसी भी तरह की कोई भी इश्यूज़ ना हो और एक सस्टेनेबिलिटी के साथ कंट्री आगे बढ़े। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके अंदर मेंशन किया गया।
इसके बाद जस्ट नीचे का आर्टिकल है ट्रू मेटल करके एक आर्टिकल, और इसका मतलब होता है उत्साह, यानी एक तरीके से कॉन्फिडेंस, एक बूस्टअप जिसको बोलते हैं, ट्रू मेटल करके एक वर्ड यूज़ किया गया। India needs to develop infrastructure and improve access to differently abled athletes, यानी ये बेसिकली दो चीज़ों पर बात करता है, एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर और पर्टिकुलर रहता है डिसेबल्ड एथलीट्स के ऊपर, यानी स्पोर्ट्स के मामले में कैसे हम लोग एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर सकते हैं उस चीज़ को लेकर ये एक इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पर बात करेंगे भारत ने, क्योंकि 5 सितंबर 2021 को एक लास्ट दिन था पैरा ओलंपिक 2020 का, और उस दिन भारत ने एक हिस्ट्री क्रिएट करी। कैसे? अगर आप ओलंपिक के बारे में बात करेंगे तो भारत ने केवल 7 मेडल जीते, जिसमें से केवल एक गोल्ड था, लेकिन पैरा ओलंपिक में डिफरेंट सिनेरियो देखने को मिला। भारत में अगर आप डिसेबल्ड पर्सन की बात करें तो लगभग 2.2% पॉपुलेशन जो है वो डिसेबल्ड कैटेगरी के अंदर आता है। आई थिंक ये डेटा जो है ये 2011 के सेंसस का डेटा है, तो इसको क्रॉस चेक कर लेना। इसके अलावा अगर आप डिफरेंटली एबल्ड पर्सन की बात करेंगे तो भारत ने 24 नंबर पर रैंकिंग के साथ ख़त्म किया, और जिसमें 19 मेडल हमने जीते, जिसमें 5 गोल्ड है, 8 सिल्वर है और 6 ब्रॉन्ज है। और एक अच्छी चीज़ क्या है कि एक, जो 8 सिल्वर, इसमें से एक सिल्वर जो है IAS ऑफिसर नोएडा के डीएम साहब उनका भी है, है ना, सुहास अलवाई, उनका भी एक सिल्वर मेडल है। तो ये भी अपने हमारे लिए भी बूस्टअप की तरह है। इसके अलावा भारत ने अगर आप पैरा ओलंपिक की हिस्ट्री के अंदर बात करेंगे तो सब अब तक का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन जिसको बोल सकते हैं वो किया है। लेकिन अगर आप देखेंगे ये जो सिचुएशन है या जो परफॉर्मेंस है वो इतना आसान नहीं होता, क्योंकि एक नॉर्मल एक इंसान हेल्थी है उसके लिए परफॉर्म करना, दूसरा जो इंसान बहुत सारी लिमिटेशन को ब्रेक करके आगे बढ़ा है उसके लिए बहुत मुश्किल है। पहला बॉडी की तरफ से यानी शरीर की तरफ से कुछ लिमिटेशन है, उसके किसी बॉडी पार्ट में कोई प्रॉब्लम है या वो बॉडी पार्ट जो है वो नहीं है उस कॉन्टेक्स्ट में। उसके अलावा सोसाइटी का जो बिहेवियर है, उसके अलावा आप देखेंगे भारत के अंदर अभी भी अर्बन बिल्डिंग जो है वो एक्सेसिबल नहीं है एक तरीके से मूवमेंट करने के लिए, तो उनको कम्प्लीटली एक्सेसिबल करना ये इम्पोर्टेंट है। तो इन सब के बाद भी अपनी विल पावर के बदौलत ये जो है वो पैरालंपिक के अंदर गए, भारत के को रिप्रेजेंट किया और एक अच्छा परफॉर्मेंस के साथ भारत के लिए इन्होंने रैंकिंग लेकर आए, मेडल लेकर आए। अगर आप देखेंगे हर व्यक्ति की अपनी अपनी स्टोरी इसके अंदर है, जिसमें ये विजुलाइज करते हैं, एक्सपीरियंस बताते हैं अपनी ट्रेजिडी, उनके साथ जो घटित हुई, एक्सीडेंट हो, पोलियो की वजह से, जेनेटिक इश्यूज़ की वजह से उनके बॉडी पार्ट में जो एक तरीके से कमी हो गई या कोई शरीर का अंग जो है वो जिसमें उनको समस्या हुई। इसके अलावा अगर 5 गोल्ड मेडलिस्ट की बात करेंगे, सुमित अंतिल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, मनीष नरवाल और अवनी लेखरा, राइट। इनके अलावा जो लास्ट में जो अवनी है उन्होंने एक ब्रॉन्ज मेडल भी जीता है। इन्होंने न केवल गोल्ड बल्कि एक ब्रॉन्ज मेडल भी जीता है। तो इसमें कोचेज़ का, अ, कम, पैरालंपिक कमेटी का, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री का, इन्होंने एक अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। 1972 में, अ, पहला मेडल जीता था भारत ने पैरालंपिक के अंदर और उसके बाद लगातार इंप्रूवमेंट हुई। तो ये अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस कह सकते हैं डिफरेंटली एबल्स के लिए। तो दो तीन चीज़ें हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर जो है वो मदद कर सकता है, दूसरा स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को, अ, और मजबूत कर सकते हैं ताकि आने वाले समय में और ज़्यादा चीयर्स यानी और ज़्यादा खुशी के पल हम लोग जो है शेयर कर पाएँ। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के लिए, हमने बात की कि भारत ने पैरा ओलंपिक में, अ, 19 मेडल जीते और उसमें हमारी रैंकिंग है 24, राइट। आपको, अ, जो ओलंपिक हुए थे, पैरा ओलंपिक नहीं, जो स-, अ, ओलंपिक हुए थे उसके अंदर भारत ने 7 मेडल जीते हैं, लेकिन भारत की रैंकिंग क्या है वो आपको नीचे मेंशन करनी है। जैसे पैरालंपिक में हमारी 24 है, आपको ओलंपिक के अंदर रैंकिंग बतानी है कि भारत की रैंकिंग कितनी है, राइट। थर्ड एडिटोरियल जो है द की टू रिविटलाइजिंग, यहाँ पर जो third editorial the key to revitalising India's reservation system करके एक आर्टिकल दिया गया। ये आर्टिकल बेसिकली कास्ट सेंसस के ऊपर बात करता है। A socio economic caste based census becomes a necessary pre condition to initiate any meaningful reform करके टाइटल दिया गया है। इसके अंदर आर्टिकल में अगर आप देखेंगे तो स्टार्टिंग की कुछ लाइंस बोलती है कि अभी national national eligibility cum entrance test यानी नीट एग्जामिनेशन को लेकर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को जो रिजर्वेशन है उसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया था ऑल इंडिया कोटा को लेकर। तो यहाँ पर इनके, अ, प्राइम मिनिस्टर साहब के कुछ फोटोग्राफ और होर्डिंग आपको दिखाई देंगे ताकि लाइम लाइट के अंदर एक एक्शन की तरह नजर आए। ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट स्टेप है, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें करनी बाकी है। जैसे स्टिल नो इक्विटी करके मेंशन किया गया कि अभी भी इक्वलिटी जो है वो हमें लेकर आनी है। इक्वलिटी इन द सेंस कि अगर आप आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक पढ़ेंगे जो राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात करता है, जिसमें 5 आर्टिकल मेनली आते हैं 14, 15, 16, 17 और 18 करके। तो उस कंटेक्स्ट में, अ, हमने जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे, फ्रेमर्स थे, उन्होंने जो ड्रीम देखा था क्या वो एक्सेस हुआ है, ये अपने आप में सवाल है। सबसे पहले बात करेंगे कि प्रॉब्लम क्या है करंट पॉलिसी से। जो रिजर्वेशन दिया जाता है हर कैटेगरी के लिए अलग-अलग रिजर्वेशन है जो डिसाइड किया गया है। तो ओबीसी, अ, को लेकर एक कहीं ना कहीं समस्या इन्होंने बताई, क्या समस्या है। दूसरा, रिजर्वेशन में अगर आप कास्ट सेंसस का क्या रोल है या कास्ट सेंसस कैसे मदद कर सकती है, इन्होंने ये, ये बताया, यानी जाति के आधार पर जन-, जनगणना जो है कैसे मदद करती है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि अभी एक जस्टिस जी रोहिणी कमीशन था, उन्होंने रिपोर्ट करी सब कैटेगरी के ऊपर जो ओबीसी के कॉन्टेक्स्ट में बताया गया इन्होंने कि 5 साल के डेटा को अपॉइंटमेंट इन सेंट्रल गवर्नमेंट, अ, इन सब का एनालिसिस किया गया और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अंदर एडमिशन को लेकर एनालिसिस किया गया। तो इसमें बताया गया कि जो 97% सेंट्रल ओबीसी कोटा है वो केवल 25% ऑफ इट्स कास्ट, यानी अगर जो 97% सीट है वो केवल ओबीसी की 25% कास्ट को ही उसका बेनिफिट मिला है। और अगर 983 ओबीसी कम्युनिटीज़ के लोग हैं तो उसमें से केवल 37%, अ, जो है टोटल उनका या तो जीरो रिप्रेजेंटेशन है या न के बराबर आपको रिप्रेजेंटेशन देखेगा, देखने को मिलेगा, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स हो या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हो। इसके अंदर ये भी बताया गया कि केवल 10% ओबीसी कम्युनिटीज़ है जो कि 24.95% यानी 10% ओबीसी कम्युनिटीज़ ऐसी है जो लगभग ढाई गुना 2.5 के आप आसपास मान सकते हैं, जिन्होंने जॉब्स और एडमिशन को कैरी करते हैं। तो यहाँ पर जो एक इनबैलेंस है, यानी ओबीसी के अंदर भी, और इसमें एक सब कैटेगराइजेशन है कि क्या कैटेगरी के अंदर भी कैटेगराइजेशन होना चाहिए, सब कैटेगराइजेशन होना चाहिए अलग अलग कास्ट और कम्युनिटीज़ को बेनिफिट देने को लेकर। तो ये बहुत ही सेंसिटिव और हाईली डिबेटेबल टॉपिक है कि रिजर्वेशन का बेनिफिट क्या सब कास्ट में, सब कैटेगरीज में डिवीजन करके भी दिया जा सकता है। तो ये जो इस कमीशन की, रोहिणी कमीशन की जो सजेशन है, ये डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है और सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को शो करती है। और जब अभी रिजर्वेशन को लेकर, ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर सुप्रीम कोर्ट की एक सजेशन भी आई थी कि केवल इकोनॉमिक्स पर, एक क्रीमी लेयर के बेसिस में केवल इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव नहीं आता, वहाँ पर एक तरीके से उसकी जॉब्स के अंदर एक्सेस हो या अलग-अलग क्राइटेरिया, यानी इकोनॉमिक जो क्राइटेरिया है वो केवल एक पार्ट है, वो कम्प्लीटली इसके ऊपर डिपेंड जो है वो नहीं करेगा। इसके बाद बात की गई इनसफिशिएंसी ऑफ डेटा, जो डेटा जो है वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि कास्ट सेंसस जनरली हुई नहीं, 1931 के आसपास हुई थी, तो उसके बाद कास्ट सेंसस नहीं हुई है। और अभी आपने देखा बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी जो खासकर बिहार की, वो प्रधानमंत्री साहब से मिली भी थी, उन्होंने कहा था कि कास्ट सेंसस होना चाहिए, जाति के आधार पर जो है जनगणना होनी चाहिए, राइट। इसको लेकर अफर्मेटिव कमीशंस की रिक्वायरमेंट है कि जो भी एविडेंस है उसको एनालिसिस किया जाए। जैसे 2008 में एक इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन जो है बना था और इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर के अंदर, और हालांकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हुई थी, आने वाले गवर्नमेंट्स में बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट नहीं हुआ इस पर्टिकुलर इश्यू को लेकर। तो ये एक पॉलिटिकल डिबेट का भी टॉपिक है और जनरली भी एक डिबेट का टॉपिक है, क्या रिजर्वेशन के अंदर भी जो है सब कैटेगराइजेशन किया जाना चाहिए, ये कुछ क्वेश्चन है जिसका आंसर किया जाना चाहिए। और क्या कास्ट सेंसस होना चाहिए और का, क्या कास्ट सेंसस जो है उसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकते हैं, ये कुछ चीज़ें जिसको लेकर अभी आंसर मिलने बाकी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिबेट सेंसिटिव टॉपिक होगा। इसके अलावा एक दो एडिटोरियल ऐसे हैं जो अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहें तो डेफिनेटली कर सकते हैं। The judicial role और इन इम्प्रूविंग लॉ मेकिंग करके जो टाइटल दिया है, ये आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, अगर आप फिर भी आपने नहीं पढ़ा है तो ये एडिटोरियल आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। ये वाला आप थोड़ा सा देख सकते हैं, लॉ मेकिंग वाला, राइट।
इसके बाद पेज नंबर एट पे जो मेंशन किया गया, जैसे हमने फ्रंट पेज पे डिस्कस किया था, स्टेट को वार्न किया गया कि एग्रेसिव इन्फिल्ट्रेशन जो है वो हो सकता है, यानी घुसपैठ करने की कोशिश हो सकती है, खासकर जम्मू एंड कश्मीर में, राइट। जैसे अफगानिस्तान की वजह से जो एक सिचुएशन क्रिएट हुई है पूरी दुनिया के सामने, उसमें हो सकता है कि कुछ जो टेररिस्ट है वो एडवांटेज लेने की कोशिश करें और भारत के अंदर एंट्री करने की कोशिश करें। इसमें कई सारे ग्रुप्स हैं, जिसमें इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस है, लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद, इस तरह के जो आउटफिट्स हैं ये कोशिश कर सकते हैं कि वो एंट्री करें भारत के अंदर, इन्फिल्ट्रेशन करने की कोशिश करें। तो इसको लेकर वेरियस स्टेट गवर्नमेंट को, खासकर जम्मू एंड कश्मीर यूटी को जो है उसमें वार्न किया गया है। और यूनाइटेड स्टेट्स की आर्म्ड फोर्सेज के कंप्लीट विड्रॉ करने से वहाँ पर वार जैसी, युद्ध जैसी सिचुएशन जो है वो हुई है। इसके बाद जो बड़ा सवाल है, इसका एक, एक और प्रॉब्लम जो हो सकती है वह है ड्रग स्मगलिंग को लेकर, यानी आने वाले टाइम में जो मेजर इश्यूज़ क्या हो सकता है कि ये जो लोग थे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को वहाँ पर जेल से छोड़ा गया है, तो ये ड्रग जैसे एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे, तो ये स्मगलिंग ऑफ ड्रग्स हो सकता है, इंडियन करेंसी के काउंटरफिट या जाली करेंसी जो है बनाने का काम कर सकते हैं, वेपन्स को स्मगल कर सकते हैं, तो ये कुछ चीज़ें हो सकती है। इसके अलावा वी वी I Ps को लेकर बताया गया और सोशल मीडिया को जो है वो इंटेंसिफाई किया जाएगा साइबर पुलिस क्राइम के द्वारा। इनके अलावा अगर पब्लिक एरियाज़ है तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि सुसाइड बॉम्बर इस तरह की एक्टिविटी, तो सर्विलेंस जो है उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जाएगा, उसको और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा पर्टिकुलर एरियाज़ के अंदर। यानी क्या होता है कि इस तरह की सिचुएशन में ये लोग क्या कर सकते हैं, सुसाइड बॉम्बर्स हो सकते हैं, यानी अपने आप को एक बॉम्ब से उड़ा लेना, इस तरह की घटनाएं हो सकती है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में काउंटर करने के लिए, उसको रोकने के लिए सरकार ने ये कुछ प्रोविज़न, ये कुछ चीज़ें बताई गई कि इन्फिल्ट्रेशन जो है वो अगर गलती से हो भी जाता है तब भी कैसे इस तरह के थ्रेट्स को रोका जाए। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और चीज़ें करी गई है, जैसे सी ए पी एफ जो है उसको पूरे देश के अंदर इंस्टॉलेशन करेगी, एक तरीके से कोऑर्डिनेशन करेगी स्टेट गवर्नमेंट के साथ, खासकर चेक पॉइंट्स पर या ऑपरेशन को कंबाइन करने में पेट्रोलिंग को इंटेंसिफाई किया जाएगा। इसके अलावा इसराइल की एम्बेसी जो उसको और ज़्यादा सिक्योर किया जाए, क्योंकि एक खतरा रहता है इसराइल की एम्बेसी पर सबसे ज़्यादा, तो ये कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा रिलीजियस प्लेसेज हो उनको भी प्रोटेक्ट किया जाएगा ताकि इस तरह की एक्टिविटीज़ ना हो या टेररिस्ट अटैक में सामान्य नागरिक की जो है वो जान न जाए। इसको इंश्योर करने को लेकर वेरियस स्टेप जो है government of India, various security forces और स्टेट गवर्नमेंट के कोऑर्डिनेशन से बनाए जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन ही टाइप में है, Supreme Court firm but friendly with government करके टाइटल दिया गया। इसमें बेसिकली क्या किया गया है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने ये बोला है कि आप हाई कोर्ट के जो नॉमिनेशन है उसको क्लियर करिए, और सिंपल से एक इसमें बात की गई है कि जो कॉलेजियम ने रिकमेंडेशन करी है कि आप जो हाई कोर्ट्स के अंदर वैकेंसीज़ को हमने सजेशन करी है उनको क्लियर करिए, और जितना तेज़ी से आप वैकेंसीज़ को क्लियर करेंगे, अभी आपको पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस जो हैं उनको अपॉइंट किया गया था बहुत तेज़ी से, जैसे ही रिकमेंडेशन करी गवर्नमेंट के पास गई और उसके बाद गवर्नमेंट ने क्लियर करने के बाद प्रेसिडेंट साहब ने उनको अप्रूवल दिया और उसके बाद जो ओथ टेकिंग सेरेमनीज होती है वो सारी चीज़ें कंडक्ट की गई। तो सेम चीज़ें हाई कोर्ट के मामले में बताई गई है कि हाई कोर्ट में भी जो नंबर्स हैं उनको इम्प्लीमेंटेशन किया जाए या उसको वैकेंसीज को फिलअप किया जाए। इसके बाद थर्ड न्यूज़ इसी पेज से है, लॉजिस्टिक एग्रीमेंट। ये वाली जो न्यूज़ है यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल राइट हैंड साइड, ये बेसिकली बात करता है लॉजिस्टिक एग्रीमेंट जो हुआ होने की पॉसिबिलिटी है रशिया के साथ उसके बारे में। और बायलेटरल लॉजिस्टिक एग्रीमेंट जो है वो यूके के साथ जो फाइनल स्टेज के अंदर है, लेकिन रशिया के साथ भी कंप्लीट होने वाला है और अगले एक या दो महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें इंडियन नेवी को सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स के कॉन्टेक्स्ट में, ताकि दूसरी कंट्रीज़ के साथ कोऑपरेट कर सके, ऑपरेशनल इम्प्रूव इम्प्रूव इम्प्रूविंग करने में मदद करेगा। तो ये कुछ चीज़ें ये इंटर ऑपरे ऑपरेबिलिटीज़ को लेकर जो है ये मदद करेगा। रशिया के साथ जो एग्रीमेंट होगा इसको बोला जाएगा रेलोस करके या reciprocal exchange of logistic agreement बोला जाएगा। और यूके के साथ जो है आने वाले एक महीने में दो महीने में कंप्लीट ये कर लिया जाएगा, राइट। इसके अलावा अगर आप देखेंगे भारत ने बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ लॉजिस्टिक एग्रीमेंट किए हैं, जिसमें क्वाड कंट्रीज़ है, फ्रांस है, सिंगापुर है, साउथ कोरिया है, या अगर आप देखेंगे इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट यूएसए के साथ हमने किया था logistic exchange memorandum of agreement US के साथ 2016 के अंदर, और आने वाले टाइम में भी इस तरह के एग्रीमेंट किए जाएंगे। और भारत के जो भारत के अंदर विजिट करेंगे रशिया के DEFENCE मिनिस्टर, उस टाइम पे ये एग्रीमेंट जो है वो कंप्लीट किए जा सकते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई। इसके बाद पेज नंबर 11 पर जो World Affairs का सेक्शन है या World Affairs में जो कुछ चीज़ें हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले Taliban push deep into Panjshir valley करके जो टाइटल दिया गया। पंजशीर वैली वो जगह है, अगर आप अफगानिस्तान में देखेंगे तो बिल्कुल काबुल के ऊपर आप नॉर्थ वाला पार्ट है। ये जो एरिया है वो तालिबान के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक फोर्स है जिसको एनआरएफ बोलते हैं। ये रेजिस्टेंस करती है बेसिकली नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट, जो कि चाहती है कि पंजशीर के अंदर तालिबान की प्रेजेंस जो है वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन तालिबान जितना पावर जितना पावरफुल है उस हिसाब से अगर हम बात करें तो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा इंटेंसिफिकेशन के साथ ये आगे बढ़ रहे हैं। और यहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर जो है ये लगातार, या इस इस रीजन के अंदर, अफ़गानिस्तान के अंदर नहीं, पंजशीर वैली के अंदर भी ये रेजिस्टेंस को क्रश कर रहे हैं या इस एरिया को भी कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये माना जा रहा है कि जो पंजशीर के अंदर जो रेजिस्टेंस फोर्स है ये बहुत ज़्यादा प्रेशर के अंदर, क्योंकि तालिबान एक बड़ा आउटफिट है, उसको काउंटर करना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि पूरी दुनिया, पूरे अफ़गानिस्तान को जो कैप्चर कर सकते हैं तो इस एरिया में हो सकता है कि कुछ समय लगे, बट इस एरिया पर भी जैसा कि लगता है कि यहाँ पर पर्टिकुलर आपको इसी रीजन में या इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर भी शायद तालिबान कैप्चर कर ले इसको, तो ये कुछ चीज़ें उसी के बारे में रिपीट मोड पर ये बताते हैं। लेकिन इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इस अफ़गानिस्तान में। अगर आप पूरी दुनिया के अंदर देखेंगे तो चाहे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम हो या दूसरे इंस्टीट्यूशन, उन्होंने ये मेंशन भी किया था कि पूरी दुनिया इस टाइम पे ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को फेस कर रही है। अफ़गानिस्तान के अंदर भी एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो देखने को मिल सकता है और इसी वजह से इस रीजन के अंदर भी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो फेस कर सकते हैं या देखने को मिल सकता है। इसके बाद यहाँ पर तालिबान जब रूल बन रहा है, सरकार बनने की कोशिश की जा रही है, सरकार बनाई अभी आने वाले कुछ समय बन जाएगी, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि तालिबान कैसे वुमेन के मामले में अगर आप देखें 1996 और 2001 के बीच में, तब इन्होंने एजुकेशन को लेकर, खासकर महिलाओं को पढ़ाने को लेकर बिल्कुल इनका एक रेडिकल सा नज़रिया था या कंजर्वेटिव सा एक अप्रोच थी। लेकिन इस बार थोड़ा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, लेकिन अभी भी रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा है। जैसे तालिबान ने ऑर्डर क्या किया है कि वो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर महिलाओं को पढ़ने की परमिशन देगा, लेकिन निकाब के साथ। अब ये निकाब क्या होता है, ये वर्ड जो यूज़ किया गया है, इसके बारे में आपको थोड़ा डिटेल में बताऊं तो ये जो क्लोथ्स होते हैं जो मुस्लिम महिलाएं पहनती है, तो इनमें अलग-अलग ये पांच तरह के होते हैं, और, और भी हो सकता है। मैंने इन पांच तरह की चीज़ों के बारे में थोड़ा सा देखा। पहला होता है निकाब। निकाब के अंदर बेसिकली क्या होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक वेल जैसा कपड़ा होता है और इसमें आपकी आंखें जो है वो क्लोज, आंखें मतलब बंद नहीं होती, यानी उसके ऊपर कपड़ा ढका हुआ नहीं होता। और इसमें एक गारमेंट, ब्लैक गारमेंट यूज़ किया जाता है जिसको बोलते हैं अबाया, राइट। अगर मैं इसमें इनकरेक्ट हो तो आप मुझे करेक्ट कर देना, क्योंकि जितनी मुझे इन्फॉर्मेशन मिली मैं उसके हिसाब से डिस्कस कर रहा हूँ। इसके बाद होता है हिजाब। हिजाब बेसिकली क्या होता है, एक वेल की तरह होता है जो स्कार्फ की तरह होता है, मतलब आपके हेड को जो कवर करता है। उसके बाद बुर्का होता है जो कंप्लीट कवर करता है, इसमें आपकी आइज़ भी ओपन नहीं होती। फिर चादर या दुपट्टा, ये अलग अलग कुछ मेंशन करेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। निकाब के बारे में क्योंकि एक वर्ड यूज़ किया गया तो उसके बारे में थोड़ा पढ़ रहे हैं। और अबाया, ब्लैक गारमेंट को बोलते हैं अबाया, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं। तो इन्होंने परमिशन दी गई है कि पहली बात तो मेल और फीमेल यानी महिलाओं की और पुरुषों की क्लास जो है वो अलग अलग होगी, सेग्रीगेट करी जाएगी। दूसरा, अगर सेग्रीगेट नहीं होगा तो उसको डिवाइड करिए, कर्टेन पर्दा लगा दीजिए। तो इन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं कि आ, क्या होता है कि को एजु को एजुकेशन को सपोर्ट नहीं करेंगे, सेपरेट क्लासेज होगी, जैसे बॉयज़ स्कूल और गर्ल्स स्कूल होते हैं, इसी तरीके से बॉयज़ और गर्ल्स स्कूल इसके अंदर होंगे। अब इसके अंदर और भी कुछ चीज़ें मेंशन करेगी ये। इन्होंने ये भी बोला, पहले अगर आप देखें 1996 2001 के अंदर इन्होंने परमिशन नहीं दी थी। अभी इसके अंदर एक और चीज़ें क्या की गई है, इन्होंने ये बोला कि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अगर आप देखेंगे कि जो, अ, को एजुकेशन उसको अप्रूवल नहीं दी गई थी और अभी भी नहीं दी गई है। तो इन्होंने अब एक और चीज़ें की, क्या की है, यूनिवर्सिटीज़ को बोला कि आप फीमेल टीचर्स को हायर करिए, अगर आपको लगता है फीमेल टीचर्स नहीं है तब आप कोशिश करिए कि उन, अ, एक तरीके से ओल्ड मेल टीचर्स को हायर करिए जिनका एक अच्छा रिकॉर्ड है बिहेवियर के पर्सपेक्टिव से, राइट। ये चीज़ें एग्ज़ाम में तो शायद ना आए, लेकिन एक अप्रोच क्या है महिलाओं के प्रति तालिबान की, उसको आप समझा जा सकता है। कोएड यानी बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव सी अप्रोच लगती है, बट हो सकता है वो अपनी जगह सही हो। दूसरा, अ, कि केवल महिलाओं को महिला ही पढ़ाएंगी, ये भी थोड़ा सा लगता है कंजर्वेटिव सा, बट इनके अकॉर्डिंग, अ, क्योंकि एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से, अ, कुछ रिलैक्सेशन मैं कहूँगा कि है वहाँ पर। इसके अलावा एक कंट्री जो न्यूज़ में आई वो थी गिनी। गिनी के अंदर बेसिकली क्या हुआ, अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, ये वाली, अ, कंट्री है Guinea, right, Sierra Leone, Liberia, Ivory Coast, Mali या सेनेगल, राइट। तो ये जो आसपास कुछ कंट्रीज़ हैं, गिनी वेस्टर्न, वेस्ट अफ-, अफ्रीकन कंट्री है। तो ये कंट्री न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि यहाँ पर, अ, प्रेसिडेंट को कैप्चर कर लिया इन्होंने और सोल्जर्स ने ये बोला कि गवर्नमेंट डिसॉल्व कर दी गई है, बॉर्डर्स को क्लोज कर दिया गया है, राइट। तो, अ, ये ऐसी पहली कंट्री नहीं है जो इस तरह की घटना हुई है, ऐसे ही बहुत सारी कंट्री जो न्यूज़ में रही जिसमें की वजह से, अ, ये कहीं ना कहीं एक तरीके से इस तरह की इवेंट होती है। और अफगा, अ, सॉरी, अफ्रीका जो है वो जाना जाता है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के लिए। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का डेवलपमेंट ना होना उसका एक बड़ा रीज़न है कि पॉलिटिकल सस्टेनेबिलिटी अभी भी इस कन-, इस रीजन के अंदर नहीं आ पाई है। और इसी वजह से इन्होंने बोला कि वी-, हमने डिसाइड किया कि प्रेसिडेंट को टेकन किया जाएगा, उनको कैप्चर किया जाएगा और कॉन्स्टिट्यूशन को डिसॉल्व किया जाता है इमीडिएट इफेक्ट से, राइट। तो ये कुछ इन्होंने बात बताई अपने हिसाब से। लास्ट में एक और आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है। सऊदी अरेबिया ने हाउती ड्रोन्स को जो है शूट किया। हाउती बेसिकली एक रेबल ग्रुप है और रेबल ग्रुप इसको सपोर्ट करता है ईरान। हालांकि अभी बातचीत पिछले कुछ दिनों में न्यूज़ में रही थी कि ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में इश्यूज़ को रिजोल्व किया जा सकता है, किसके वजह से, अ, इराक सपोर्ट कर रहा है, ये मेडल करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पर तीन बैलिस्टिक मिसाइल इन्होंने डिस्ट्रॉय करी है। ये जो वर्ड कभी-कभी यूज़ में होते हैं ना, जैसे इंटरसेप्शन करना, इंटरसेप्शन का मतलब कभी आपने ट्रैफिक पुलिस देखी होगी तो उसके जस्ट पीछे लिखा होता है इंटरसेप्टर, यानी दूर से किसी चीज़ को कैप्चर करना, उस पर नज़र रखना, आप स्पीड मॉनिटरिंग के लिए वो होता है। लेकिन मिसाइल में भी इंटरसेप्टर मिसाइल्स होती हैं। इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइल, इनके बारे में आप ज़रूर, बैलिस्टिक हो, क्रूज हो, इस तरह की जो मिसाइल्स के सब टाइप्स होते हैं उनको आप पढ़ेंगे। और इंटरसेप्टर मिसाइल के बारे में, इंटरसेप्टर टेक्नोलॉजी के बारे में भी हमें पता होना चाहिए, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में हमने डिस्कस की। यमन वो कंट्री है, ये पूरी घटनाएं हुई है यमन, यमन के अंदर ये एक्टिव है। और यमन वो कंट्री जो कि, अ, वर्स्ट ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस फेस कर रही है, जैसा कि साउथ सूडान है, यमन है, इवन, अ, मैं लेबनान को भी काउंट करूंगा जो कि वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रही है as per World Bank, right. तो ये कुछ न्यूज़ थी आज के The Hindu में। थैंक यू ऑल, जय हिंद।